और साथ ही साथ मेरे साथ श्री गुरु pawan sinha जी जुड़ेंगे, जो कि एक आध्यात्मिक गुरु हैं, Professor है। सीधे pawan sinha जी के पास चलता हूं। पवन जी, क्या आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट कर रहे हैं? क्या गोस्वामी तुलसीदास जी, भगवान श्री राम, हनुमान, भगवान श्री लक्ष्मण, क्या ये कभी नारी या दलित या फिर पिछड़े तबकों के विरोधी रहे हैं अपने कंडक्ट में कभी भी?
देखिए, कभी भी विरोधी नहीं रहे और मैं इसको बहुत स्पष्ट रूप से कहता हूं कि वहां अर्थ शूद्र का जो है वो आधुनिक समाज में जो दलित शब्द का प्रयोग करते हैं उससे बिल्कुल भिन्न है। ये एक मानसिक स्थिति है, ये एक अध्ययन की स्थिति है। ये उन लोगों के बारे में कहा गया जिसके लिए यास्क मुनि जी भी कहते हैं कि जन्म से तो सभी शूद्र हैं। तो यहां पर कहीं बैर है ही नहीं किसी भी वर्ग अथवा जाति में। दूसरी बात, 1575 के लगभग ये ramayan ramcharitmanas लिखनी शुरू होती है और उस समय की स्थिति का अवलोकन किया गया है। जैसे कोई भी व्यक्ति जब अपने समय का कोई साहित्य लिखता है, चाहे वो राजनीति शास्त्र का साहित्य हो या फिर वो आ, हिंदी का साहित्य हो, अंग्रेजी का साहित्य हो, तो वह एक पूरी भूमिका बांधता है और समाज की पूरी आ, पूरा उसका एक्सप्लेनेशन देता है। तो जो गोस्वामी तुलसीदास जी हैं वो वो बात कर रहे हैं। और जैसे भी अभी दुबे जी ने कहा, तो वो उस बात को समझने की बड़ी आवश्यकता है कि वो ये कह रहे हैं कि जो शिक्षा आपने मुझे दी है, हम सब उसी प्रकार से शिक्षा के अधिकारी हैं। तो ढोर गवार शूद्र पशु नारी, ये इसका मतलब ताड़ना यानी मार पीट नहीं है। ये शिक्षा के अधिकारी हैं, विजिलेंस के अधिकारी हैं, इन पे विजिलेंट होना चाहिए। और ये समुद्र स्वयं को कोसते हुए कह रहा है सुंदरकांड के अंदर, ये गोस्वामी जी नहीं कह रहे हैं, श्री राम नहीं कह रहे हैं, बल्कि गोस्वामी जी तो एक बात ये भी कहते हैं, जननी राम जननी सम जाना ही पर नारी, तिन्ह के मन शुभ सदन तुम्हारी। यानी हर वो व्यक्ति जो अपनी पति पत्नी के इतर किसी भी स्त्री को देखे तो वह जननी के रूप में देखे, अन्यथा वह पाप का भागी होगा और उसका विनाश होगा।
ठीक है, मैं सीधे यहां से उदित राज जी के पास चलता हूं। उदित राज जी, मुझे बताइए, गांधी जी राम राज्य चाहते थे और भगवान श्री राम से बड़ा इंक्लूसिव आदमी कोई नहीं था, जिसने क्या किया, शबरी के जूठे बेर खाए, निषाद राज को गले लगाया, केवट ने उनको, जो निषाद राज केवट ने उनको सरयू पार कराई, वनवासियों और गिरवासियों के साथ उन्होंने अपनी सेना बनाई। आप बताइए, उनसे बड़ा इंक्लूसिव कोई दूसरा धर्म उस जमाने में रहा होता तो उसको भी गले लगाते। Professor pawan sinha जी क्या कहेंगे Professor Professor साहब की सोच पर, सतीश प्रकाश जी की सोच पर?
देखिए, ये सोच बिल्कुल अच्छी नहीं है और उनकी जो भाषा है वो भी अनपार्लियामेंट्री है, ये ये बिल्कुल गलत है। और हम दूसरा हम 300 क्या 350 रामायण है मूलतः तो, लेकिन छत्तीसगढ़ी रामायण भी आप इसमें भूल रहे हैं, ऋषि कंबन की रामायण भी आप इसमें भूल रहे हैं, Ramcharitmanas भी आप इसमें भूल रहे हैं, और मूल valmiki रामायण वो भी भूल रहे हैं। बाकी इंटरप्रिटेशंस हैं, जो रामायण है वो मूलतः तीन ही है और उसी को उसी दृष्टि से देखना चाहिए। रामायण, ऋषि कंबन की रामायण, उसके बाद Ramcharitmanas, बाकी इंटरप्रिटेशंस हैं। इंटरप्रिटेशंस किसी भी तरीके से हो सकते हैं, लेकिन ये अवधी भाषा में जो गोस्वामी जी लिखते हैं वह अलग है, और अधम का मतलब भी यहां पर अधर्म है। दूसरी बात जो माननीय उदित राज जी ने कही कि बाकी रिलीजन में जातियां नहीं हैं, तो
सतीश प्रकाश जी रुक जाइए,
नहीं, आप सुनिए, मैं पवन सिन्हा जी आपसे
सतीश प्रकाश जी रुक जाइए, रुक जाइए सर, थोड़ा सांस लिया करिए। आप जैसे ही तेज चिल्लाने लगते हैं आपका स्काइप काम करना बंद कर देता है, आपकी आवाज नहीं आती है। चलिए Professor साहब खत्म कीजिए। पवन सिन्हा जी
जी, और बाकी रिलीजन्स में जातियां नहीं हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारा तो जातियों का इतिहास, मैं यद्यपि जातिवाद का बिल्कुल खंडन करता हूं, और हमारा फिर भी इतिहास जो है वह 500 से 600 साल पुराना है। कर्नल टॉट की बुक आप पढ़ लीजिएगा, उसमें आपको रेफरेंसेस मिल जाएंगे। और बहत्तर फिरके हैं मुस्लिम्स में, और क्रिश्चियंस में भी ऐसे बहुत सारे कब्रिस्तान हैं जहां पर एक पंथ के लोग दूसरी जगह दफन नहीं हो सकते। तो यह कहना बिल्कुल गलत है। दरअसल हम भारत में रहते हुए भारत की किसी भी संस्कृति के बारे में जानकारी रखे बिना केवल हमारा फर्ज बन गया है ऐसा समझ लेते हैं कि सनातन का विरोध करना है। और बाबा साहब ने हिंदू पंथ छोड़ा है, हिंदुत्व नहीं छोड़ा। बाबा साहब ने सनातन संस्कृति नहीं छोड़ी, वो बौद्ध हुए। बौद्ध एक दर्शन है, एक अहम पंथ है सनातन संस्कृति का।
ठीक है,
बाबा साहब ना ईसाई हुए ना मुसलमान हुए, यह भी हमें ध्यान रखना चाहिए।
ठीक है। हमारे यहाँ कहा जाता है, आप दोनों की वाणी को विराम देता हूं और मैं सीधे चलता हूं श्री गुरु पवन सिन्हा जी के पास। पवन सिन्हा जी मुझे बताइए, जो इंटरप्रिटेशन होता है कि ये दलित विरोधी है, ये माइनॉरिटी विरोधी है, ये इस विरोधी है, क्या ये सिर्फ वोट बैंक की कसौटी पर होता है? क्या वो पॉलिटिकल पार्टी जिनको लगता है, एक एक आपको पता है नया इक्वेशन अस्सी बीस का, तो ये साठ चालीस करना चाहते हैं?
जी हाँ, पहली चीज़ तो ये है कि कुछ लोग बहुत सिंसियरली समाज में समरसता का कार्य कर रहे हैं। आ, उनकी सोच अलग किस्म की है, वो चाहते हैं सब बराबर हो, जाति भेद एकदम समाप्त होना चाहिए। लेकिन जब यहाँ पॉलिटिक्स आनी शुरू होती है तो चीज़ें बिखराई जाती हैं, क्योंकि पॉलिटिक्स चलती ही ध्रुवीकरण पर है। भारत जैसे मल्टी एथनिक सोसाइटी में पॉलिटिक्स के लिए एक निश एरिया तैयार किया जाता है और उसमें जो जो मेजोरिटी वोट है इस वक्त बीजेपी के पास, उसे तोड़ने की ये सारी कवायद है।
बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बड़े ऊंचे पदों पर रहे, लेकिन क्या उन्होंने दलित सम्मान के लिए कुछ कार्य किया, उनके एजुकेशन के लिए कार्य किया, वो ऊंचे उठे, प्रतिष्ठित हो, समाज में समरसता आवे, क्या उसके लिए कार्य किया? बहुत सारे नेता तो 25-25, 26-26 साल सत्ता में रहे, उसके बाद भी उन्होंने कुछ नहीं किया, उन पर प्रश्न क्यों नहीं उठता है? तो बाबा साहब ने एक संविधान बना के दिया, उस संविधान के अनुसार हमें सबको चलना होगा। उस संविधान को we the people of India कह के हमने उसे एक्सेप्ट किया है। तो ये हम सबकी जिम्मेदारी है कि समाज में समरसता आए, लेकिन राजनीति के आधार पर उसे तोड़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। धर्म ग्रंथों को टारगेट नहीं बनाना चाहिए। ये धर्म ग्रंथ बहुत पूर्व में लिखे हुए हैं और उसको इतिहास के आधार पर आप समझने की कोशिश कीजिए। आज के परिप्रेक्ष्य में उसको उठाकर ये बैन कर दो, ये कर दो, तो फिर प्रश्न दूसरी तरफ भी उठेगा कि क्या सनातन अस्मिता कुछ भी नहीं है, हिंदू अस्मिता कुछ भी नहीं है, कि सभी कुछ फिर हम इस्लाम से ही चलेंगे, क्या बाकी धर्मों से चलेंगे? ये सारे फिर प्रश्न उठने शुरू हो जाते हैं, इसलिए इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए।
ठीक है, ठीक है, सीधे राघव, ठीक है, चलते चलते गुरुजी, गुरुजी pawan sinha जी, pawan sinha जी क्या कहेंगे इस पर?
को गवार समझते हैं, ऐसी भावना।
आप कंक्लूड कर दीजिए पूरी डिबेट को।
देखिए, बहुत सीधी सी बात है, सभी धर्म ग्रंथ पूजनीय है और किसी भी धर्म ग्रंथ पर किसी भी इस प्रकार की पढ़ी हुई की हुई टिप्पणी ये अच्छी बात नहीं है। दूसरी चीज, अगर बाकी जातियां या बाकी धर्म भी इस देश में महत्वपूर्ण है तो सारे महत्वपूर्ण हैं। तीसरी बात, गवार शब्द का अर्थ है ग्रामीण, गांव में रहने वाला, लेकिन जिस अर्थ में इसका प्रयोग किया गया, मैं महंत जी से हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि इस प्रकार के शब्द बिल्कुल ना कहें। सभी सदस्य इस समाज के, पूरे भारत के सभी माननीय हैं और सभी बहुत आदरणीय हैं। और ये मैं कहना चाहूंगा कि समाज में समरसता हो और किसी भी राजनीतिक उद्देश्य के लिए धर्म का उपयोग ना हो।